नीट यूजी परीक्षा देने वाले एक हज़ार पाँच सौ तिरसठ कैंडिडेट्स का होगा री एग्जाम, सीबीआई जांच करने पर NTA से मांगा जवाब। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ स्नेहा सोनी, लेकर आए आपके लिए देश और दुनिया से जुड़ी कुछ बड़ी खबरें। आइए रुक करते हैं इन खबरों की ओर। नीट यूजी पर बढ़ते विवाद को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने परीक्षा में प्रश्न पत्र लीक और अन्य अनियमितताओं के आरोपों की सीबीआई जांच की। सीबीआई जांच की मांग वाली याचिका पर केंद्र और NTA से जवाब मांगा है। न्यायमूर्ति विक्रम नाथ और न्यायमूर्ति संदीप मेहता की अवकाश पीठ हितेंद्र सिंह कश्यप की तरफ से दायर जनहित याचिका पर सुनवाई कर रही थी। हितेंद्र सिंह कश्यप ने इस मामले में केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई और बिहार सरकार से दो हफ्ते के अंदर जवाब मांगा है। इसमें कहा गया कि अन्य लंबित जनहित याचिकाओं पर 8 जुलाई को विचार किया जाएगा, जब शीर्ष अदालत गर्मी की छुट्टियों के बाद कामकाज शुरू करेगी। केंद्र और राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी NTA ने गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट को बताया था कि उन्होंने एमबीबीएस और ऐसे अन्य पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए परीक्षा देने वाले एक हजार पाँच सौ तिरसठ उम्मीदवारों को दिए गए अंक रद्द कर दिए हैं। केंद्र ने कहा था कि उनके पास या तो दोबारा परीक्षा देने या समय की हानि के लिए उन्हें दिए गए अंक वापस लेने का विकल्प होगा। नोटिस में कहा गया कि नीट रिजल्ट के ग्रेस मार्क्स पाने वाले एक हजार पाँच सौ तिरसठ कैंडिडेट्स का री एग्जाम होगा। ये तेईस जून को आयोजित किया जाएगा। जानकारी के लिए बता दें कि परीक्षा पाँच मई को चार हजार सात सौ पचास केंद्रों पर आयोजित की गई और लगभग चौबीस लाख उम्मीदवार इसमें शामिल हुए थे। परिणाम चौदह जून को घोषित होने की उम्मीद थी, लेकिन चार जून को घोषित किए गए क्योंकि उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन पहले ही पूरा हो गया था। इस प्रतिष्ठित परीक्षा में बिहार जैसे राज्यों में प्रश्न पत्र लीक और अन्य अनियमितताओं के आरोप लगे हैं। आरोपों के कारण कई शहरों में विरोध प्रदर्शन हुए और सात मामले हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में दायर किए गए। बता दें कि देश भर के सरकारी और निजी संस्थानों में एमबीबीएस, बीडीएस, आयुष और अन्य संबंधित पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए NTA द्वारा नीट यूजी परीक्षा आयोजित की जाती है। तो कैसी लगी आपको ये जानकारी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।